हाय फ्रेंड्स, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने ही चैनल प्लेयर्स रिकॉर्ड पे। दोस्तों इस वीडियो के अंदर हम लोग कवर करने वाले हैं जो अगला टी ट्वेंटी का मैच आज खेला जाएगा Thailand women versus Netherland women's T twenty के बीच में। दोस्तों ये जो सीरीज स्टार्ट हो रहा है ना, इस वीडियो के अंदर मैं आपको दोनों ही टीमों के सारे प्लेयर्स का टी ट्वेंटी रिकॉर्ड्स में आपको इस वीडियो के अंदर शेयर करने वाला हूँ। कौन से प्लेयर ने दोस्तों अपने करियर के अंदर कितने मैचेस खेले हैं टी ट्वेंटी के, कितने स्कोर करा है, कितने विकेट्स निकाले, सारे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन में आपको इस वीडियो के अंदर शेयर करूंगा। दोस्तों ये वीडियो ना आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। दोस्तों वीडियो को लाइक से स्टार्ट करना मोटिवेशन के लिए, और दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर वॉच करना ताकि जितनी भी इंफॉर्मेशन है ना आपको सही तरीके से मिल पाए। फ्रेंड्स वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को एक बार सब्सक्राइब जरूर कर लेना। इस वीडियो के नीचे आपको सब्सक्राइब का बटन मिल जाएगा दोस्तों, इस पर एक बार क्लिक कर दें। साथ ही साथ यहाँ पे जो बेल आइकन दिया हुआ है इस पर क्लिक करने के बाद आपको ऑल का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इसको भी एक बार सेलेक्ट जरूर कर लेना ताकि आने वाले टी टेन और टी ट्वेंटी मैचेस का वीडियो मैं जैसे ही अपलोड करूंगा आपके पास सीधे नोटिफिकेशन जाएगा दोस्तों, और सारे मैचेस का जानकारी आपको इसी प्रकार मिल पाएगा। दोस्तों अगर आपको हमारा बताया गया Stats पसंद आता है, इस वीडियो से अगर आपको ज़रा भी हेल्प मिलता है तो एक बार इस वीडियो को लाइक करके हमें सपोर्ट ज़रूर करना। और सबसे इंपॉर्टेंट है कि आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन कर लें। दोस्तों यहाँ पे आपको मोर का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा, जैसे आप यहाँ पे क्लिक करते हैं आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप का लिंक शो हो जाएगा। दोस्तों इस ग्रुप में ना ज्वाइन करना ज़रूरी है क्योंकि आफ्टर टॉस आपको फाइनल टीम यहीं पर मिलेगा अगर कोई भी चेंजेस होता है तो, इसलिए एक बार ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन कर लेना। इस वीडियो के नीचे आपको लिंक मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, और जहाँ आप कमेंट करते हैं पहला कमेंट पे लिंक आपको पिन कर दिया है, आप क्लिक करके इजी ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों अब रिकॉर्ड्स की ओर आगे बढ़ेंगे, इन्फॉर्मेशन की ओर आगे बढ़ते हैं। ये जो मैच रहेगा दोस्तों ये आपको दोपहर बारह बजे ये मैच आपको देखने को मिलने वाला है। प्रेम तिनसुलंडा इंटरनेशनल स्कूल स्कूल चिरांग में ये मुकाबला होने वाला है दोस्तों। और यहाँ का जो ग्राउंड है इसका मैंने कुछ रिसेंट स्कोर मैंने देखा, रिसेंट रिकॉर्ड जो कि मैचेस खेला गया था लगभग दोस्तों यहाँ पे जो है ना लो स्कोरिंग देखने को मिलेगा। पहली बात इस मैच के अंदर मैं आपको बता दूं एक सौ तीस, एक सौ चालीस के आसपास आपको यहाँ पे स्कोर देखने को मिलेगा, क्योंकि मैंने टी ट्वेंटी रिकॉर्ड्स ही देखा है और वो भी क्या वोमेन्स का मैंने देखा है, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना है कि ये लो स्कोरिंग पिच है और यही माइंडसेट से आपको प्लेयर्स को आगे आपको सिलेक्ट करना है, ये सोचते हुए कि बॉलिंग पिच है, बॉलर को सपोर्ट मिलेंगे इस ग्राउंड पे, ठीक है। चलिए मैं आगे सारे प्लेयर्स के रिकॉर्ड्स में आपको शेयर करता हूं। सबसे पहले यहाँ पे देखेंगे थाईलैंड वोमेन्स के टीम की तरफ से, तो विकेट कीपर में दो खिलाड़ी आपको नजर आने वाले हैं। सबसे पहले बात करेंगे दोस्तों यहाँ पे नन पाठक का रिकॉर्ड्स, इन इनका रिकॉर्ड्स टी ट्वेंटी फॉर्मेट में देखेंगे तो पचपन मैच के अंदर आठ सौ सोलह रन स्कोर करा है अपने करियर के रिकॉर्ड्स में। बहुत अच्छे प्लेयर है दोस्तों, अगर आप लेना चाहते ले सकते हैं, अच्छे खेलती है। और इनका रिसेंट दो हज़ार बाईस के अंदर अगर आप रिसेंट पांच मैचेस में गौर करेंगे तो पहले मैच के अंदर तीस रन, फिर दोस्तों नौ रन, फिर यहाँ पे तेईस रन, फिर यहाँ पे चौदह और फिर यहाँ पे दोस्तों पाँच रन स्कोर की है। ये जो प्लेयर है टीम के आपको टीम के टॉप ऑर्डर पे बैटिंग करते हुए दिख जाएंगे और विकेट कीपिंग करते हुए दिखेंगे तो कैचेस स्टंपिंग से भी आपको पॉइंट्स दे सकती है।
बाकी बात करेंगे दोस्तों पे शिवानंद का रिकॉर्ड, तो ये एक ही मैचेस खेले दोस्तों, इनका रिकॉर्ड टी ट्वेंटी फॉर्मेट में उतना बेहतर है नहीं, तो इनको आप ड्रॉप करते हुए चलेंगे। बैटिंग में देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पे जो नेक्स्ट प्लेयर रहने वाला है यहाँ पे दोस्तों नेटकटन चत, चतनाम, ये जो प्लेयर है टी ट्वेंटी फॉर्मेट में अगर आप देखेंगे तो पचपन मैच के अंदर ग्यारह सौ पैंसठ रन इन्होंने स्कोर की है। ये जो खिलाड़ी है राइट हैंड बैट्समैन है दोस्तों, टीम के टॉप ऑर्डर पे खेलेंगी, ओपनर बैट्समैन है टीम के, इनको अपने टीम के अंदर आपको ट्राई करना है। रिसेंट स्कोर देखेंगे दो हज़ार बाईस के अंदर तो यहाँ पे sixty eight run, fifty five run, forty two run, फिर यहाँ पे एक सौ दो रन, फिर एक रन स्कोर किए, चार रन स्कोर किए। बहुत बढ़िया प्लेयर है, अच्छे फॉर्म पे हैं, कैप्टनसी के लिए इस वजह से भी इनका सिलेक्शन सबसे ज़्यादा है। बाकी चाईवाई का रिकॉर्ड देखेंगे सत्तावन मैच के अंदर नौ सौ इक्कीस रन स्कोर किए दोस्तों। बाकी यहाँ पे पहले मैच के अंदर ग्यारह रन, फिर यहाँ पे सिक्सटी फाइव रन, फिर पाँच रन, फिर यहाँ पे बीस रन स्कोर किए, फिर यहाँ पे ट्वेंटी वन रन। बाकी यहाँ पे देखेंगे दोस्तों यहाँ पे कोना का रिकॉर्ड पंद्रह मैचेस के अंदर यहाँ पे तिहत्तर रन प्लस एक विकेट निकाले हुए इन्होंने अपने करियर का रिकॉर्ड्स में। वहीं नेक्स्ट प्लेयर के रिकॉर्ड्स देखेंगे, बंथीडा नेक्स्ट प्लेयर एक ही मैचेस है, बैटिंग बॉलिंग से कुछ खास रिकॉर्ड्स है नहीं, आप इनको ड्रॉप करेंगे। ऑलराउंडर सेक्शन में अगर आप देखेंगे तिपोच का रिकॉर्ड दोस्तों सत्तावन मैच के अंदर तीन सौ पाँच रन प्लस छियालीस विकेट अपने करियर के अंदर निकाली हुई। पहले पहले मैच के अंदर देखेंगे दो हज़ार बाईस के अंदर तो नौ रन प्लस तीन विकेट, फिर उन्नीस रन प्लस दो विकेट, फिर आठ रन, फिर पाँच रन, तीन विकेट। प्लेयर बहुत ही मजबूत है जो कि बैटिंग के साथ साथ आपको बॉलिंग से भी पॉइंट्स देने वाली दोस्तों। कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए भी अगर आप चाहें तो इनको अपने टीम के अंदर आप रख सकते हैं। वहीं नेक्स्ट प्लेयर की रिकॉर्ड्स देखेंगे दोस्तों यहाँ पे ओनिशा का रिकॉर्ड पचपन मैच के अंदर एक सौ सात रन प्लस इकतालीस विकेट्स निकाली हुई है। बैटिंग बॉलिंग दोनों से इनका रिकॉर्ड काफी बेहतर है। बाकी यहाँ पे चनिदा का रिकॉर्ड छप्पन मैचेस के अंदर पाँच सौ पैंसठ रन प्लस सैंतालीस विकेट्स निकाली हुई है। बैटिंग बॉलिंग ये भी दोनों करते हुए आपको दिख जाएंगे। बॉलिंग में अगर आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पे तो यहाँ पे थिपार्चा जो कि इनका रिकॉर्ड्स अगर आप देखेंगे दोस्तों तो ये बीस मैचेस के अंदर छह रन प्लस सोलह विकेट निकाली है। देखो नेम आपको थोड़ा सा अलग दिखेगा है क्योंकि इंडियन नेम ये है नहीं, ठीक है, तो थोड़ा सा ध्यान रखना है अगर आप जब टीम क्रिएट करेंगे तो नेम और स्पेलिंग थोड़ा सा ध्यान रखना है क्योंकि सिमिलरिटी बहुत ज़्यादा आएगा नेम में, ठीक है, तो आपको कंफ्यूज नहीं होने वाला है, होने, होना है दोस्तों, क्योंकि मैंने नाम सारे लिखा हुआ है और पूरा पूरा नाम लिखा हुआ है, ऐसा नहीं कि शॉर्ट नेम मैंने लिखा है ताकि आपको दिक्कत ना हो। बाकी यहाँ पे नंदिता का रिकॉर्ड बॉलिंग सीजन में अगर आप देखेंगे तो पांच मैच के अंदर थर्टी नाइन रन है, इनको आप ड्रॉप करना, बॉलिंग उतना अच्छा किया अपने करियर के अंदर, लेकिन दो हज़ार बाईस में जो दो मैचेस खेली थी यहाँ पे अच्छे विकेट्स निकाली है, पहले मैच के अंदर चार विकेट फिर एक विकेट। वहीं नेक्स्ट प्लेयर का रिकॉर्ड देखेंगे तो यहाँ पे दोस्तों नेटिया का रिकॉर्ड, इनका प्ले इनका अगर आप रिकॉर्ड देखते हैं तो सत्तावन मैचेस के अंदर दोस्तों यहाँ पे पाँच सौ रन स्कोर किए स्कोर किए दोस्तों, यहाँ पे सत्तावन विकेट्स निकाली भी, सेवेंटी फाइव विकेट्स निकाली भी है, जिसमें से देखेंगे दो हज़ार बाईस के अंदर तो दो रन प्लस एक विकेट, फिर दो रन प्लस एक विकेट, फिर तीन रन प्लस एक विकेट, फिर इक्कीस रन प्लस एक विकेट, फिर सात रन प्लस एक विकेट, यानी कि बैटिंग बॉलिंग दोनों कर सकती है। इनको अपने टीम के अंदर आपको ट्राई करना होगा दोस्तों। बाकी लॉमी का रिकॉर्ड फिफ्टी, फोर्टी सेवन मैच के अंदर थर्टी एट रन प्लस पचास विकेट अपने करियर के अंदर है, जो कि बहुत ही बढ़िया है। लेग ब्रेक बॉलर है दोस्तों, इनको ट्राई करेंगे हम लोग। और नेक्स्ट प्लेयर रहने वाले फनीता माया, जो कि पंद्रह मैच के अंदर तिरपन रन प्लस छह विकेट इनके नाम है। तो ये सारे रिकॉर्ड्स आप देख सकते हैं, जो भी दोस्तों स्क्वाड्स में सारे रिकॉर्ड्स मैंने आपको दे दिया है। इसी के अंदर आपको कोई ग्यारह खिलाड़ी परफॉर्म इसी इसी के अंदर दोस्तों आपको कोई ग्यारह खिलाड़ी लाइनअप में नजर आएंगे, तो ये ध्यान रखना है जो दोस्तों आपको लाइनअप में रहेंगे आप प्लेयर्स को लेते हुए चलना, ठीक है। हालांकि अभी रिकॉर्ड्स जिनका बेटर है उन्हीं को ट्राई करेंगे हम लोग, बाकी लाइनअप के बाद हम लोग एक बार फिर टीम अपडेट करेंगे, ठीक है। बाकी यहाँ पे अगर आप देखेंगे नेक्स्ट प्लेयर के बारे में, डिलेडे का रिकॉर्ड 33 मैच के अंदर 393 रन इन्होंने अपने करियर के अंदर स्कोर किए दोस्तों। विकेट कीपिंग ये भी करती है, हालांकि विकेट कीपर अगर आप चाहें तो दोनों ही टीमों से एक एक प्लेयर को रख सकते हैं जो इंपॉर्टेंट भी है। बाकी जोलियन, इनका रिकॉर्ड उतना बेहतर है नहीं, एक रन, बारह रन, फिर आठ रन, फिर चार रन, फिर बीस रन। बैटिंग में देखेंगे दोस्तों यहाँ पे स्ट्रीक एल्स का रिकॉर्ड 22 मैच के अंदर 670 रन प्लस चार विकेट निकाले हुए अपने करियर का रिकॉर्ड दोस्तों। बाकी रॉबिन का रिकॉर्ड 31 मैचेस के अंदर थ्री फोर्टी फाइव रन स्कोर किया, रिसेंट 2022 के अंदर भी आप स्कोर देख सकते हैं। हैदर का रिकॉर्ड 26 मैच के अंदर 369 प्लस 18 विकेट अपने करियर के अंदर निकाले हुए दोस्तों। बाकी रॉबिन का रिकॉर्ड तीन मैच के अंदर चौदह रन, बॉलिंग से फ्लॉप है। ऑलराउंडर सेक्शन में अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे दोस्तों एरिश श्वेलिंग का रिकॉर्ड 27 मैचेस के अंदर 109 रन प्लस 27 विकेट निकाले हुए दोस्तों। बाकी नेक्स्ट प्लेयर, इनका रिकॉर्ड उतना बेहतर है नहीं, तो आप अगर आप चाहें तो इनको ड्रॉप कर सकते हैं। हालांकि 2022 में बढ़िया खेली है, लेकिन इनका इनका दोस्तों टी ट्वेंटी करियर उतना अच्छा रहा नहीं है। वहीं अगर आप देखेंगे नेक्स्ट प्लेयर दोस्तों ये जो है ना बारह मैच के अंदर अठारह रन प्लस आठ विकेट निकाले। बॉलिंग में अगर आप देखेंगे दोस्तों यहाँ इवा उन्नीस मैच के अंदर सोलह रन प्लस अठारह विकेट अपने करियर के अंदर है, जो कि ये कंफर्म है कि ये भी चार बार बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे आपको। बाकी लेंदर का रिकॉर्ड यहाँ पे दस मैच के अंदर नौ रन प्लस पाँच विकेट है दोस्तों। बाकी कॉर्नले डिलीज का रिकॉर्ड दोस्तों यहाँ पे चौबीस मैच के अंदर उन्नीस रन प्लस बाईस विकेट अपने करियर के अंदर, ये भी बॉलिंग अपने स्पेल के चार ओवर फिक्स है। बाकी अगर आप देखेंगे दोस्तों यहाँ पे बॉयमैन का रिकॉर्ड दोस्तों ये बैटिंग बॉलिंग से कुछ खास रिकॉर्ड इनका है नहीं। स्लाइवर का रिकॉर्ड दोस्तों 27 मैच के अंदर 24 रन प्लस 18 विकेट अपने नाम की है, ये भी अपने स्पेल के चार ओवर फिक्स है कि बॉलिंग करते आपको दिख जाएंगे। बाकी सारे रिकॉर्ड्स आप देख सकते हैं, सारे प्लेयर्स का टी ट्वेंटी फॉर्मेट का रिकॉर्ड्स आपके सामने है। तो दोस्तों इसमें से आपको जो भी बेटर लग रहा है प्लेयर्स का बैटिंग, प्लेयर्स का रिकॉर्ड्स के बेसिस पे जो कि अपने करियर के अंदर खेला हुआ है, जिनका भी एक्सपीरियंस ज़्यादा है, प्लेयर्स को अपनी टीम के अंदर आप ले सकते हो। दोस्तों अभी टीम बना सकते हैं आप भी रिकॉर्ड्स को फॉलो करते हुए। हालांकि मैंने आपके लिए एक टीम तैयार किया हुआ है, तो टीम एक बार आप देख लो, आपको और ज़्यादा हेल्प मिलेगा। देखो मैंने रिकॉर्ड्स में जिस प्रकार आपको बताया है, मैंने कहा था कि दोस्तों थाईलैंड थाईलैंड के टीम की तरफ से और नीदरलैंड वुमेन्स की टीम की तरफ से दोनों खिलाड़ी, दो मतलब दोनों टीमों के विकेट कीपर के प्लेयर्स को अपनी टीम के अंदर आप ले सकते हैं। दोनों के दोनों इंपॉर्टेंट है, टीम के टॉप ऑर्डर पे खेलेंगे भी, साथ ही साथ दोस्तों यहाँ पे आपको टीम के टॉप ऑर्डर पे बैटिंग के साथ साथ विकेट कीपरिंग भी करते हुए दिख जाएंगे। तो ये इंपॉर्टेंट है, दोनों को ट्राई करना है अगर आप सेफ टीम क्रिएट करते हैं। बैटिंग में दोस्तों तीन बैट्समैन है, जिसमें से यहाँ पे दोस्तों एन चतनाम को मैंने इंपॉर्टेंट बताया था, एन चावे को इंपॉर्टेंट बताया था और एस केल्स, इन तीनों का रिकॉर्ड्स मुझे काफ़ी बेहतर लगा है, इस वजह से मैं इन तीनों को ट्राई करता हूं। और इन तीनों का टी ट्वेंटी फॉर्मेट का रिकॉर्ड्स भी मैंने आपको बताया, दो हज़ार बाईस के अंदर रिसेंट पाँच मैचेस का भी स्कोर बोर्ड शेयर किया है, तो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगा दोस्तों। ध्यान रखना है, अगर आपने वीडियो को शुरू से वॉच किया है तो सारी चीज़ें समझ में आएगा। ऑलराउंडर में दोस्तों मैंने तीन ऑलराउंडर को लिया हुआ है, जिसमें से थाईलैंड वुमेन्स की टीम की तरफ से दो खिलाड़ी है और आई आइस वेलिंग को मैं ट्राई करूंगा, इनका भी रिकॉर्ड काफ़ी बेहतर है बैटिंग बॉलिंग दोनों से। तो इन तीनों ऑलराउंडर को मैं अपनी टीम के अंदर लेने वाला हूं, जो बैटिंग के साथ साथ बॉलिंग भी करते हुए दिखने वाली है।
बॉलिंग में दोस्तों तीन बॉलर को मैंने लिया हुआ है, जिसमें से दोस्तों नीदरलैंड की टीम की तरफ से ये खिलाड़ी अपने स्पेल के चार ओवर फिक्स से बॉलिंग करते हुए दिखेंगी। बाकी थाईलैंड वुमेन्स की टीम की तरफ से इन दोनों का रिकॉर्ड्स भी काफ़ी शानदार है। अगर आप चाहें दोस्तों यहाँ पे सीडी लेट को ट्राई कर सकते हैं या फिर दोस्तों यहाँ पे एच लेंथ को भी ले सकते हैं, ये भी बॉलिंग अपने स्पेल के चार ओवर फिक्स से बॉलिंग करते हुए आपको दिखेंगे। तो ये कुछ ऑप्शन है जो आप चेंज कर सकते हैं। बाकी टीम प्रीव्यू आप मेरा देख सकते हैं, जिसमें से कैप्टनसी के लिए दोस्तों यहाँ पे एन चतनाम को मैं ट्राई करूंगा, वाइस कैप्टनसी के लिए इनको ट्राई कर रहा हूं क्योंकि बैटिंग बॉलिंग दोनों से रिकॉर्ड काफ़ी बेहतर है इन दोनों का, ठीक है। हालांकि ये टीम के ओपन करते हुए दिखेंगी, सेंचुरी भी लगाए हुए दोस्तों 2022 के अंदर जो मैचेस खेली दो मैच के अंदर, रिसेंट पांच मैचेस में अगर आप गौर करेंगे तो आपको पता चलेगा बहुत बेहतर प्लेयर है दोस्तों। इस वजह से कैप्टनसी के लिए इनका सबसे बेस्ट सिलेक्शन है, ठीक है। तो अभी इस टीम को आप लोग सेव कर लो और लाइनअप का वेट करना, अगर एक दो प्लेयर चेंज होता है तब तक टॉस में आपको फाइनल टीम टेलीग्राम ग्रुप में शेयर कर दूंगा। बाकी अगर आपको इन्फॉर्मेशन से हेल्प मिलता है भाइयों तो वीडियो को लाइक करते हुए हमें मोटिवेट ज़रूर करना, सपोर्ट ज़रूर करना। और दोस्तों फाइनल टीम के लिए टेलीग्राम ग्रुप से जुड़े रहना। बाकी मिलते हैं और भी इसी प्रकार इन्फॉर्मेशन के साथ बहुत जल्द नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।